रूबरू में आप सबका स्वागत है। आज हमारे साथ रूबरू में हमारे साथ मौजूद हैं लहर। हम बात करेंगे लहर की नई फिल्म जो अभी हाल ही में रिलीज हुई है, parched. parched में लहर जानकी का किरदार निभा रही हैं। आज हम लहर से बात करेंगे और हम लहर से ये जानेंगे कि उन्हें जानकी का किरदार कैसे मिला, उन्होंने इसको कैसे जिया और जानकी को जीते जीते उन्होंने समाज को कैसे देखा। लहर, आपका हमारे कार्यक्रम में स्वागत है। सबसे पहले तो आपको बधाइयाँ और ढेर सारी शुभकामनाएँ। आप मुझे ये बताइए कि ये फिल्म आपको कैसे मिली?
इस मूवी के लिए I have given audition, मैंने ऑडिशन दिया था and Mukesh Chhabra ji, like one of the best casting directors अभी, तो उन्होंने uh, सबकी कास्टिंग करी, सो मेरा ऑडिशन दिया था, then I was selected. But सबसे फर्स्ट कंडीशन वाज कि मुझे अपने बाल काटने पड़ेंगे, वो भी फिर से। तो <laughs> मतलब फर्स्ट फिल्म में जलपरी में भी बाल कट हो गए थे, तो फिर से इतनी मुश्किल से बड़े थे एंड then again उन्होंने पूछा कि बाल काट लो, तो uh, तो वो कंडीशन थी। uh, लीना मैम ने बोला था कि उनको जो मतलब जो भी उनको एक्ट्रेस चाहिए, she wants कि वो खुद बाल कट करे।
जब वो फिल्म के सीन को लेकर के हैं, कट करी।
तो सीन को लेके, हाँ। तो फिर फिर बस फिर मेरे को लगा कि you know it's such a मतलब बहुत अच्छी मूवी है और कैरेक्टर बहुत अच्छा था, मेरे लिए बहुत कुछ करने के लिए था। तो फिर I said it's okay, ठीक है मैं काट लूँगी। <laughs> एंड then या
जिस तरह का किरदार, जो जा, जानकी जिस जिस तरह का किरदार है, जिस जगह से है और जो उसने जिया है फिल्म में, लहर उसको अपने कितना करीब पाती है?
लहर एक्चुअली बहुत बहुत बिल्कुल भी करीब नहीं पाती है, क्योंकि वो कैरेक्टर बहुत डिफरेंट है और वैसी लाइफस्टाइल के लिए मतलब वैसा लाइफस्टाइल is very different वो लोग, एंड I think मैं बहुत शौक भी थी उन लोगों को, क्योंकि उनकी एवरीडे लाइफस्टाइल देखकर मैं बहुत ज़्यादा थी कि अच्छा ऐसे भी लोग रह रहे हैं, because properly एक सिटी में बॉर्न एंड ब्रॉट अप होना is very different. And वहाँ पे जब विलेजेस में जाके उनको देखा and the way they use to talk and सब कुछ वो जैसे भी थे, तो वो बहुत डिफरेंट था। और जानकी का character where it comes to as a person, वो जैसी है, मतलब वो बहुत चुलबुली सी और मस्ती करती है और इधर उधर, लेकिन वो किस सिचुएशन में आके मतलब उसको इस सिचुएशन में डाल दिया जाता है जहाँ पे वो अपनी पूरी लाइफ के लिए बिल्कुल you know मतलब चुप हो जाती है, वो कुछ नहीं बोलती है, एंड एंड में जब वो सब कुछ बोल देती है तो वो I think बहुत डिफरेंट है। एंड uh, जानकी का कैरेक्टर क्योंकि उसको पढ़ने का शौक़ है, तो उस चीज़ से I can relate Lehar more. और uh, उसको काफ़ी कुछ एक्सप्लोर करना है, लेकिन उसको ऐसी सिचुएशन में डाल दिया कि वो नहीं कर पा रही है। तो uh, अगर मैं अपने आप से उसको कंपेयर करूँ तो हाँ, मतलब काफ़ी डिफरेंट है, लेकिन I think वैसे अगर मैं देखूँ तो काफ़ी हद तक सिमिलर भी है।
ये एक तरह की संदेश देती फिल्म है। हम मेन स्ट्रीम मेन स्ट्रीम सिनेमा की बात करें तो ऐसी फ़िल्में बहुत कम बनती हैं और ऐसी फ़िल्मों का कारोबार जो है भारत में, अगर हम बिज़नेस के पर्पज़ से देखें, फ़िल्म की कमाई के पर्पज़ से देखें, तो भारत में उतनी सफल फ़िल्म नहीं कही जा सकती।
हम्म। हम्म।
तो क्या आगे आप इस तरह की फ़िल्में करना चाहेंगी जो समाज को संदेश देती या फिर बिज़नेस के पर्पज़ की फ़िल्में?
नहीं नहीं बिल्कुल, मतलब जिसमें भी मुझे अपने आप को और अपने आप को एज एन एक्टर डेवलप करने का मौका मिलेगा मैं बिल्कुल करना पसंद करूँगी, चाहे वो आर्ट सिनेमा हो या फिर वो मेन स्ट्रीम हो। एंड I think parched जैसी फिल्म अगर बनेगी तो it will be very good for the whole society, मतलब पूरी सोसाइटी के लिए बहुत अच्छा होगा, उनकी उसकी डेवलपमेंट के लिए, हर एक चीज़ के लिए, तो why not, मतलब मैं बिल्कुल।
इस फ़िल्म के लिए कुछ अलग से कुछ ऐसा रिसर्च वगैरह किया हो या किसी से मिली हूँ क्या?
हाँ हाँ, मेरी एक वर्कशॉप हुई थी।
हम्म।
सो दिल्ली में हमारे अ, बहुत अच्छे थिएटर डायरेक्टर हैं एन के शर्मा जी। सो उनके साथ I had seven to eight days workshop, जब म- मतलब पूरा मूवी स्टार्ट होने वाला था उससे जस्ट पहले। सो, वो एक अच्छा एक्सपीरियंस था, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था, क्योंकि मैंने कभी एज सच लाइक कभी सीखा नहीं है थिएटर और एक्टिंग एज सच, और डायरेक्टली सीधा मूवीज़ में ऑफर मिला तो इट वॉज़ वेरी डिफरेंट. तो उनके साथ जो वर्कशॉप्स थी वो बहुत अच्छी थी, बहुत लंबी वर्कशॉप आराम से वो कराते थे एंड तो बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस था, काफ़ी कुछ सीखने को मिला। लाइक वॉइस मॉड्यूलेशन एक चीज़ है जो मैंने वहाँ सीखी, एज सच मुझे नहीं पता था, तो काफ़ी कुछ है जो मैंने उनके साथ एक्सप्लोर करा। फिर विलेज जाने से पहले, मतलब विलेज जाने के बाद हम लोगों ने स्टार्टिंग के थ्री टू फोर डेज़ विलेजर्स के साथ स्पेंड करे, तो उनके उनकी जो हट्स थी उसके अंदर रहे एंड बाजरे की रोटी बनाना सीखा और ये सब, तो उनके साथ काफ़ी टाइम स्पेंड करा। वहाँ पे दोस्त भी बनाए थे मैंने, छोटी छोटी सी काफ़ी सही थी। सो एक एक वहाँ पे एक एक्सपीरियंस ये था कि उसमें से एक थी, she was fourteen and उस उसकी एंगेजमेंट हो गई थी and they were waiting for her to turn eighteen, then उसकी शादी हो जाएगी। तो वो चीज़ एक थी कि अभी तो मतलब मैं टेंथ कर रही हूँ एंड वो एंगेज हो चुकी है, तो काफ़ी कुछ डिफरेंट देखने को मिला। बट सबसे अच्छी बात थी कि ये चीज़ भी उन्होंने बहुत खूबसूरती से एक्सेप्ट कर रखी है वहाँ पे, एंड एवरीवन सब ऐसे ही चलता है वहाँ पे, तो वो चीज़ एक अलग थी और बहुत अच्छी थी। तो काफ़ी कुछ था, मतलब शुरू में वर्कशॉप्स उनके साथ, उसके बाद फिर स्टार्टिंग में विलेज में जब हम लोगों ने टाइम स्पेंड करा, तो या काफ़ी एक्सप्लोर करा।
आपको क्या लगता है लहर, पढ़ाई ज़रूरी है या शादी? क्योंकि जिस कम उम्र की बच्ची को आपने देखा, क्या कभी आपको लगता है कि पढ़ने का शौक़ उनको भी होता होगा, है ना, लाइफ में कुछ करने का शौक़, लेकिन जितने मौके, मान लीजिए आप एक लहर है और लहर और जानकी को अलग करके देखें तो लहर को वो मौके मिलते हैं लेकिन जानकी को वो मौके नहीं मिले, वो भी पढ़ना चाहती थी और सारी चीज़ें। तो आपको क्या लगता है कि ये होना चाहिए या नहीं? मतलब इनकी चौदह साल की एज में किसी से एंगेजमेंट हो गई, <clears throat> उन्हें पता भी नहीं है क्या है कैसे है, तो क्या ये फैसले लेने का अधिकार एक लड़की को होना चाहिए या उनके माँ बाप को?
हम्म, हम्म। बिल्कुल उन्हीं को होना चाहिए। एंड I think पढ़ाई बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि वो मतलब पढ़ाई आपको कुछ भी बना सकती है। शादी एक ऐसी चीज़ है जो आप एक टाइम के आने के बाद भी कर सकते हैं, लेकिन पढ़ाई एक बार आपकी छूट गई देन नहीं होता उतना। एंड आई थिंक उसको इतना रिस्ट्रिक्ट करके रखेंगे तो फिर मतलब मुझे ये लगता है कि पढ़ाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पढ़ाई करवाएं और शादी का डिसीजन भी उसका खुद का होना चाहिए। उसको, अ, मतलब उसको ये जानना चाहिए कि उस किस किससे उसकी शादी हो रही है, कौन है, कैसा इंसान है। तो आई थिंक वो मतलब उसका डिसीजन होना चाहिए रादर देन पेरेंट्स पहले ही उसका फिक्स कर दे शादी और सब कुछ। तो हाँ, तो मुझे लगता है पढ़ाई ज़्यादा इम्पोर्टेंट।
आपने अपना एक अनुभव बताया कि चौदह साल की लड़की उसका एंगेजमेंट हो गया है और खैर वो इंतज़ार कर रहे हैं उसके पेरेंट्स की अठारह साल की हो जाएगी तो हम्म, कि जानकी का जो किरदार जिया आपने उसमें लहर का इनपुट था।
हाँ, मतलब वहाँ पे होता ही ऐसा है सबके साथ। <laughs> काफ़ी सारी मूवीज़ का इनपुट हो सकता है, काफ़ी चीज़ें जो देखी है मैंने, जिससे मतलब नॉर्मली एज अ चाइल्ड भी बचपन से कभी पढ़ा या देखा, उन चीज़ों का इनपुट हो सकता है। और सबसे बड़ा इनपुट एल से लीना मैम का है। As in as a director उन्होंने बहुत बहुत स्पेस दिया मुझे एक्सप्लोर करने के लिए जानकी को। तो आई थिंक उनका सबसे बड़ा, मैं कहूँगी कि उनकी वजह से।
फिल्म का कोई एक ऐसा सीन जो आपको अभी भी याद हो, कुछ ऐसा कोई इंटरेस्टिंग?
पूरी मूवी एक्चुअली पूरी ज़िंदगी याद रहेगी। बहुत मतलब हम लोग जितने भी हैं, इनफैक्ट अब मैं अपना अगर पर्टिकुलरली बोलूँ तो हम बहुत जुड़े हुए हैं इस मूवी से एंड बहुत इमोशनली अटैच्ड हैं पार्ट से। सो पूरी मूवी याद रहेगी, लेकिन एक सीन है मूवी के अंदर मेरा राधिका दी के साथ, radhika apte, उनके साथ एक सीन था जिसके अंदर बेसिकली वो आती हैं और उनको काफ़ी सारी चोटें लगी हुई हैं और मैं उनको ऑइंटमेंट लगा रही हूँ उस टाइम पे।
जी।
तो वो वाला जो सीन था वो उस टाइम पे करने से पहले एज जानकी ना, वो उस सीन में जानकी का जो पूरा अ, क्या कहते हैं इमोशंस थे वो बहुत डिफरेंट थे। तो उस सीन में मतलब वो वहाँ पे एक बच्ची की तरह नहीं थी बल्कि एक केयरर की तरह थी जो उसकी ध्यान रख रही है, और वो सीन बहुत टफ था करने के लिए।
हम्म।
और प्लस लीना मैम चाह रही थी कि वो जितना ज़्यादा इमोशनली मैं अपने अंदर से लाऊं वो उतना अच्छा होगा, बिना ग्लिसरीन के।
हम्म। बिना ग्लिसरीन के।
<laughs> तो आ, वो हो गया और वो भी बिना ग्लिसरीन के ही हुआ। एंड uh, मैं और राधिका दी अंदर डार्क, पूरा डार्क सेटअप था। एंड uh, तो उस सीन के एंड में मतलब मैं जेन्युइनली बताती हूँ, उस टाइम पे मैं, राधिका दी and Leena ma'am, Leena ma'am monitor के सामने, मैं और राधिका दी कैमरे के सामने रो रहे थे, इतना रो रहे थे क्योंकि वो एंड तक आते आते एक्चुअल में वो चीज़ इतना अफेक्ट करा कि मतलब जो, जो उनके ब्रूजेस थे उनको देख के इतना ऐसा फील करा कि मतलब ये भी मतलब क्या, तो वो देखते you know I could feel कि मेरे साथ भी ऐसा हो रहा है जो उनके साथ हो रहा है। तो वो उस टाइम पे वो सीन मेरे लिए बहुत बहुत टच थी मैं उस सीन से, मेरे को बहुत पसंद है वो सीन। और वो सीन बहुत अच्छा हुआ था, सब बहुत खुश थे। एंड में मैं, लीना मैम, राधिका दी रो रहे थे बहुत, लेकिन वो सीन बहुत अच्छा हुआ था। तो वो एक सीन है जो हमेशा मेरे साथ रहेगा।
वास्तविक ज़िंदगी में लहर जानकी से कितनी अलग है?
काफ़ी अलग है। अ, जैसे मैंने कहा कि अ, मेरी अपब्रिंगिंग जो है वो काफ़ी डिफरेंट है। अ, मेरे पेरेंट्स जो हैं वो बहुत ओपन है हर एक चीज़ को लेके एंड मतलब उन्होंने हर एक चीज़ की छूट दी है। इनफैक्ट हम लोग दिल्ली टू मुंबई शिफ्ट कर गए इसीलिए, क्योंकि वो चाहते थे कि मैं जो करना चाहती हूँ, जो बनना चाहती हूँ मैं बनूँ। तो वो चीज़ बहुत डिफरेंट है। जानकी के पेरेंट्स जो थे मूवी में, अ, वो उसको एक्चुअली फोर्स कर रहे हैं एक शादी के लिए, कुछ कुछ पैसों के लिए ही वो उससे उस, उसकी शादी कराना चाहते हैं। तो काफ़ी डिफरेंट है ऐसे तो लहर उससे। एंड uh, मतलब काफ़ी कुछ शौक़ हैं जो उससे मिलते हैं, बुक्स पढ़ने का शौक़ और uh, मतलब वो एक्चुअल में अंदर से जैसी है उसको भी मतलब वो चीज़ें एक्सप्लोर करनी है, वो खुशी, वो सब कुछ, लेकिन उसको नहीं मिलता है मौका जो कि लहर को ऑफ कोर्स मिल रहा है, बहुत मिल रहा है। तो uh, हाँ, मतलब काफ़ी डिफरेंट है। मुझे बहुत ज़्यादा कोई बाउंड्रीज़ नहीं है, हर एक चीज़ के लिए बहुत ओपन है। पेरेंट्स के साइड से जितना सपोर्ट है, I think मतलब I touch wood I am very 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 lucky कि ऐसे पेरेंट्स मिले। तो
अपने अभिनय को लेकर के, अभिनय में कैरियर को लेकर के आगे आपका क्या प्लान है?
आ- आगे अभी अ, मैं अपनी पढ़ाई कंप्लीट करना चाह रही हूँ पहले, तो मुझे साइकोलॉजी बहुत पसंद है, इसलिए मैं अपना मास्टर्स बैचलर्स मैं क्लिनिकल साइकोलॉजी में करना चाहती हूँ। And with that obviously theatre और एक्टिंग के टच में रहूँगी। ऑब्वियसली एक्टिंग मुझे बहुत पसंद है और उससे रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें पसंद है। डांसिंग का शौक़ है एंड रिसेंटली अभी मुझे पता चला मैं थोड़ा बहुत गा भी लेती हूँ। <laughs> तो uh, इसी करियर मतलब इसी में जाना चाहती हूँ आगे। एंड uh, बस तो वही है कि बस पहले अपनी पढ़ाई कंप्लीट करके फिर इस
तो अगर लहर को रिसेंटली पता चला है कि लहर गा भी सकती हैं, तो क्या हमारे दर्शकों को लहर कुछ सुनाएंगी?
ओके <laughs> ठीक है।
हाँ बिल्कुल।
Okay, this is one of my favourite song. So आशियाना तेरा साथ मेरे है ना, ढूंढते तेरी गली मुझको घर मिला, आबदाना तेरा हाथ मेरे है ना, ढूंढते तेरा खुदा मुझको रब मिला, तू जो मिला लो हो गया मैं काबिल, तू जो मिला तो हो गया सब हासिल। हाँ मुश्किल सही आसा हुई मंजिल, क्योंकि तुम धड़कन मैं दिल।
क्या बात है, सच में आपकी आवाज़ तो अच्छी है, सिंगिंग में भी हाथ आजमाना चाहिए आपको। लहर, आ, इस फिल्म से आप कितनी प्रभावित हैं? आपको क्या लगता है कि अगर आपको मौका मिलता है आ, कभी भी ऐसा कुछ समाज के लिए करने का या किसी भी तरह से महिलाओं के प्रति बदलाव का, तो क्या आप कुछ इनिशिएट करना चाहेंगे, कुछ शुरू करना चाहेंगे?
बिल्कुल, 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 जितना कर सकती हूँ उतना करना चाहूँगी। एंड इस सब में एक्चुअली मेरे डैड का बहुत बहुत बड़ा हाथ है। एंड मतलब इवन इन स्कूल मतलब मुझे बोला जाता है फेमिनिस्ट बाय ब्लड, क्योंकि <laughs> डैड भी फेमिनिस्ट है और वो काफ़ी कुछ उसके बारे में लिखते हैं एंड सब कुछ।
जी।
तो बिल्कुल मेरा उस, इसीलिए I think parched से इमोशनली इतना अटैच होना भी इसीलिए बहुत ज़्यादा मतलब मेरे लिए था, क्योंकि बचपन से डैड के थ्रू और काफ़ी कुछ मतलब सुनती हूँ एंड उस चीज़ से मुझे भी लगता है उनसे काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। तो जब भी parched को देखती हूँ तो ऐसा लगता है कि मैं डैड के पर्सपेक्टिव को देख रही हूँ एक्चुअली मूवी को, क्योंकि उन्होंने हमेशा मतलब हमेशा इस चीज़ के बारे में बोला है। इवन उन्होंने लहर नाम भी इसलिए रखा था कि waves are free to you know like free to go anywhere they want to, तो इसलिए उन्होंने लहर रखा था। तो मतलब उनसे स-, सुनने को मिला एंड उनसे ही सब कुछ, तो बिल्कुल, और मैं जितना कर सकती हूँ मैं उतना करूँगी। इनफैक्ट स्कूल से भी अगर कुछ भी, uh, कोई भी प्रोजेक्ट मिलता है या कुछ भी मिलता है तो मैं हर एक चीज़ में इनिशिएटिव लेती हूँ। और आगे भी ऐसी कोई प्रोजेक्ट मिलेगा parched की तरह, it doesn't matter वो एक मेन, मेन स्ट्रीम सिनेमा हो या फिर वो आर्ट हो, लेकिन बिल्कुल बिल्कुल जितना कर सकती
लहर, इस फिल्म में आपके साथ अभिनय कर रही बाकी की तीन अभिनेत्रियां आपसे काफ़ी सीनियर हैं, काम में भी उम्र में भी, तो काम करते वक्त क्या कभी किसी तरह का डर या किसी तरह का एक होता है ना सीनियर जूनियर का कॉन्सेप्ट या कुछ ऐसा कुछ फेस करना पड़ा हो?
हाँ, हाँ। नहीं, उनके साथ एक्चुअली नहीं, हम लोग इतना अच्छे से, मतलब मैं सबसे यंग थी पूरे सेट पे, तो मैं सबसे पैम्पर्ड थी वहाँ पे, मुझे लिटिल प्रिंसेस लिटिल प्रिंसेस बोलते थे, तो, अ, कभी डर नहीं हुआ, लेकिन उनसे सीखने को बहुत मिला। एक तो वो इतनी ज़्यादा एक्सपीरियंसड है कि, अ, मतलब जब उनको जब देखती थी वाइल मतलब शॉट के बीच में, जैसे मेरे को अगर ब्रेक मिला हुआ है तो मैं वहीं पे हूँ, मैं उनको देख, तो वो देखने में या you know एक वर्कशॉप के थ्रू निकल गया एक्टिंग की, ऐसा लगता था, because वो इतने अच्छे से, वो उनसे सीखने को मिला कि you know कैसे प्रॉपरली अपने आप को हैंडल करना है, लाइट कैसे लेनी है, काफ़ी कुछ उनसे सीखने को। तो I think कभी डर नहीं लगा, लेकिन उनके साथ बहुत मस्ती करी थी मैंने सेट पे, तो इसलिए शायद वो डर ख़त्म हो गया। और वो तीनों हैं भी बहुत अच्छी, मतलब तनिष्ठा मैम के साथ मैं पहले भी काम कर चुकी हूँ जलपरी में, तो उनके साथ तो, तो ऑलरेडी उन मतलब उनको जानती हूँ और जो भी, बट उसके बाद, अ, सुरवीन दी को जानना और राधिका दी को, वो तीनों बहुत डाउन टू अर्थ और इतने अच्छे हैं, उन्होंने बहुत केयर करी मेरी वहाँ पे और बहुत अच्छे से सब थे, तो मतलब कभी डर नहीं लगा, लेकिन बहुत मज़ा आया उनके साथ काम करके।
जलपरी में। जी। चलिए लहर, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, आपके विचार को जान करके, मूवी को लेकर के आपके सेंस को जान करके, आपके मम्मी पापा के का आपके प्रति व्यवहार जान करके, और आ, मेरी ये शुभकामनाएं हैं कि आप आगे इसी तरह से काम करती रहें और आगे बढ़ती रहें और इस तरह की संवेदनशील फिल्मों की तरफ भी ध्यान दें और काम करती रहें।
मुझे भी बहुत। हाँ जी।
तो दोस्तों, ये थी लहर, जानकी वाली लहर, जो लहर जो लहर जानकी से बहुत अलग है, लेकिन कहीं ना कहीं लहर जानकी में अपने आप को पाती हैं और कोशिश करती हैं कि जानकी जैसी लड़कियां, लड़कियों की कहानी सबके सामने आ सके।
Thank you.
लहर हमारे साथ बने रहने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you so much.